एक अच्छे घर का सपना आखिर कोन नहीं अचाता नमस्कार दोस्तों एक बार फिर आपकी नीशा हाजीर है आपी के अपने यूटुब चानल SB Homes में आज मैं आपके लिए लेकर आयू 84 गुज में बना एक बहुत ही ब्यूटिफुल सा हाउस ZD Approach आज का हाउस रहने वाला है 3BH के आपका घर बना हुआ है काफी टाइम से आप ढूंड रहे हैं ZD Approach में एक affordable price के साथ बना घर तो बिल्कुल आज का वीडियो इस पेसली आपके लिए है तो इसकिप करने ही गलती तो आप बिल्कुल भी ना करें सबसे पहले हम देखेंगे ऐलिवेशन लूप तो देख सकते हैं दोस्तो ऐलिवेशन बहुत ही खुपसुरत आज के हाउस का रहने वाला है टेक्शर वो किया गया है यानि कि in future weather में कभी भी कुछ भी खराब नहीं होने वाला है तो देखा अपने front इतना खुपसुरत है तो अंदर से house कितना खुपसुरत बना होगा तो बिल्कुल अभी हम थोड़ी देर में अंदर चलने वाले हैं दोस्तो काफी residential आज का एरिया रहने वाला है जैसा है कि आप देख सकते हैं प्रॉपर डवलप्ट आपका एरिया रहने वाला है प्रॉपर लोकेशन के अगर हम बात करेंगे तो सुशान सीटी फ़र्स्ट में आज का house रहने वाला है दोस्तों पार्किंग एरिया काफी अच्छ आपको मिल रहा है इजीली यहाँ पर आचाया का आपका टूबी लाइट एंड इस तरफ आपको एक छोटी लोबी मिल जाती है एंट्री की बात करेंगे डूबल एंट्री आपके house की रहने वाली है यह जो आप एंट्री देख रहे हैं यह डारेक्ट आपको ले जाएगे आपके gas room में अभी हम डारेक्ट चलते हैं आपके living area में यहाँ पर आचाता है आपका water tank provision electric junction भी आपको यहाँ पर दिया गया है stairs आपको बाहर से मिल रही है जो कि ले जाएगी आपको आपके first floor पर आपका third bedroom first floor पर यहने वाला है जो कि हम थोड़ी देर में देखने वाले हैं आचा यह बातचित करते करते अभी हम पहुच चुके हैं आपके living area में बहुत ही अच्छी space के साथ दोस्तों आपको living area मिल रहा है यहाँ पर easily आप L-shape में 5-6-seater sofa place कर सकते हैं beautiful सी center table के साथ देख सकते हैं wall जो है आपका बहुत ही beautiful सा paint इस पर किया गया है यहाँ पर wall self भी आपको मिल जाते हैं fall ceiling में देख सकते हैं दोस्तों कुछ different concept के साथ fall ceiling आपको मिल रही है जिसमें paint जो किया गया है वाकई बहुत ही प्यारा किया गया है यहाँ पर LED पैनल मिल जाता है थूड़ा small है लेकिन बहुत ही प्यारा आप करहने वाला है इसी के जो space में यहाँ पर आजाएगा आपका wall basin area wall basin आपको provide करवा कर दिया जाएगा तो आप बिल्कुल भी tension ना ले दोस्तों यहाँ पर आपको common washroom मिल जाता है और बहुत ही अच्छे space के साथ रहने वाला है अब हम देख लेते हैं आपका kitchen आ जाएए यह देखें यह है आज के house का kitchen देख पा रहे हैं बहुत ही अच्छे space मिल रहा है L-shape के साथ में working station मिल रहा है और यहाँ पर ventilation के लिए proper window दी गई है आपको आप देख सकते हैं और नीचे drawers भी आपको काफी सारे मिल जाते हैं तो दोस्तो अपना kitchen बहुत ही प्यारा लगा मुझे और यह है आपका fast bedroom यह देखें बहुत ही अच्छे space के साथ मिल रहा है यहाँ पर भी paint किया गया है false ceiling में भी same paint आपको मिल जाता है और यहाँ पर backyard भी दिया गया है proper ventilation बना रहेगा tap के लिए आपको option मिल जाता है आप चाहे तो यहाँ पर अपनी small washing machine भी place कर सकते हैं wardrobe भी आपको यहाँ पर provide करवा के दी गई है जैसा कि आप देख पा रहे हैं आज यह देखते हैं आपको second bedroom second bedroom को gas room के purpose से use कर सकते हैं हाँ आप तो समझे गए होंगे लेकिन एक बार फिर दे दोहरा देती हूँ कि यहाँ पर आपको dual entry मिल रही है तो easily से आप gas room purpose से use कर सकते हैं यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर भी different paint गया गया है color combination तो बागी बहुत ही ज़्यादा खुबसूरत है fall ceiling में देख लीजिए दोस्तो fall ceiling different concept के साथ cop lights के साथ आपको मिल रही है यहाँ पर आपको full size की wardrobe मिल रही है window दी गई है जो कि बाहर की तरफ खुल रही है proper ventilation बना रहेगा आपके gas room में attached washroom भी मिल जाता है आपको gas टाएंगे उनको washroom यूज करना होगा तो easily washroom को use कर पाएंगे आपके bedroom में जाने के बज़ाए आजाए तो ये तो हम कर चुके हैं आपके ground floor का tool अरे आ गए इतनी जिल्दी है आप तो आज जाएगे देख लेते हैं आपको third bedroom तो दोस्तों यहां पर सबसे पहले आजाएगे आपकी terrace देख सकते हैं flooring में काफी खुबसरा tiles आपको मिल जाती है यहां पर आपको एक common washroom भी दिया गया है देख सकते हैं आप देख लिजए दोस्तों western seat के साथ आपको washroom मिल जाता है tiles का work भी बहुत ही प्यारा किया गया है अब हम देखते हैं third bedroom यह देखें यह हैं आपको third bedroom यहां पर भी yellow color के साथ में आपको texture work मिल रहा है और आपको इसी के लिए separate point भी मिल जाता है आपके तीनों bedroom में आपको इसी के लिए separate point मिल रहा है wardrobe भी दी गई है टॉप तक आज यह balcony देख लेते हैं यह देखें आप बहुत ही अच्छी space के साथ आपको balcony मिल रही है उपर से covered भी रहने वाले जिसमें cop lights और बहुत ही अच्छी fall ceiling का use किया गया है अब हम finally गड़ चुके हैं आपके घर का टूर अब हम बात करेंगे price की price की बात करने से पहले हाँ आप तो समझी गए हो लेकिन और फिर भी बोलना चाहूंगी कि अब भी तेक चैनल को subscribe नीक है तो जल्दी से जाके चैनल को subscribe कर ले and also press the bell icon उसको तो बिलकुल भी न भूले उससे क्या रहेगा कि आपको हमारे नई नई वीडियो की notifications टाइम पर मिलती रहेगी अब हम कर लेते हैं प्राइस की बाद जेडी अपरूट प्रॉपर्टी 84 गजले बनी हुई है आप भी आइडिया लगाए लेकिन मैं बताई देती हूँ 42 लेक्स में यार 42 लेक्स में आपको ये house मिले वाला है वो भी 3BS के जेडी अपरूट देर किस बात की है नंबर तो स्क्रीन पर दिखे रहे होंगे फोन उठा कर निशा को कॉल करें और आजाएं साइड विजिट के लिए तब तक के लिए थैंकि सो माँ जय हिंज जय बारत